Hello my dear friends, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल path maker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों हमारे पास एक और आरटीआई रिप्लाई आ चुका है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों RRB ALP, technician, JE और GROUP D और एनटीपीसी में कितने वैलिड एप्लीकेशन फॉर्म भरे गए थे, इनके लिए हमने आरटीआई लगाई थी। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, सभी के सभी जोन में हमने आरटीआई लगाई हुई है। जैसे जैसे रिप्लाई आता जा रहा है वैसे वैसे हम वीडियो उनके रिगार्डिंग बनाते जा रहे हैं। जो आज हमारे पास दोस्तों रिप्लाई आया है वो हम बात करने वाले हैं दोस्तों आरआरबी मालदा जोन की। आरआरबी मालदा जोन से दोस्तों जिन भी कैंडिडेट, जो भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो एलपी के हों, चाहे वो टेक्नीशियन के हों, चाहे वो जूनियर इंजीनियर के हों, चाहे वो GROUP D के हों, आरआरबी एनटीपीसी के जो एग्जाम एग्जाम चल रहे हैं एट प्रेजेंट में, कोई भी स्टूडेंट उसका हो तो उनके रिगार्डिंग भी हमने आरटीआई लगाई थी, उन्होंने हमें रिप्लाई दे दिया गया है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या हमने उनसे क्वेश्चन पूछा था, उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा क्या उनका रिप्लाई आया है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि हमारे द्वारा डाली गई सभी वीडियोज़ आपको मिल सके। और मैं आपको एक बात और बता दूं दोस्तों, जितने भी कैंडिडेट अदर जोन के जिनका अभी तक हमने वीडियो का बना के रिप्लाई नहीं दिया है, वो चैनल के साथ जुड़े रहना। जैसे ही हमें आरटीआई रिप्लाई मिलता है वैसे ही हम आपके लिए वीडियो प्रिपेयर कर देंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों बढ़ते हैं, जो हमने क्वेश्चन पूछे थे मैं आपको वो दिखाता हूँ। सबसे पहले हमने क्या क्वेश्चन पूछे दोस्तों आप देख सकते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन मैंने पूछा था उनसे, dear sir I just want to know how many seats are vacant in RRB Malda zone for the post of ALP. मैंने सबसे पहला क्वेश्चन पूछा था एएलपी के लिए प्रेजेंट में कितनी सीट खाली है। और दोस्तों मैंने सेकंड क्वेश्चन जो पूछा है वो पूछा था category wise unreserved, OBC, SC, ST के लिए कितनी सीट खाली है। तीसरा क्वेश्चन हमने पूछा था दोस्तों कि जो टेक्नीशियन है उनके लिए कितनी सीट खाली है एट प्रेजेंट में। और चौथा पॉइंट हमने पूछा था कैटेगरी वाइज भी हमें बताएं। पांचवा पॉइंट हमने पूछा था दोस्तों जेई के लिए कितनी सीट खाली है। छठे पॉइंट में हमने कैटेगरी वाइज पूछा था। सातवें पॉइंट में दोस्तों हमने GROUP D के लिए पूछा था कितनी सीट खाली है। और आठवें पॉइंट में हमने उनका कैटेगरी वाइज की कैटेगरी वाइज कितनी है। नोवा दोस्तों जो हमने क्वेश्चन पूछा था वो ये था दोस्तों कि कितने फॉर्म आरआरबी एनटीपीसी के लिए वैलिड एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हुए हैं आरआरबी मालदा जोन में। अब देखते हैं दोस्तों, ये तो हमने क्वेश्चन पूछे थे, अब देखते हैं दोस्तों उनका रिप्लाई क्या आया है। ठीक है, देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं ये, ये मेरा नाम है जो मैंने आरटीआई फाइल करी थी। डेट ऑफ फाइलिंग क्या है, बारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को की थी। और इसका जो रिप्लाई आया दोस्तों तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस को आया। देखिए ये क्या रिप्लाई दिया उन्होंने, full information has been furnished on email as provided. देखिए दोस्तों जो ईमेल आईडी मैंने प्रोवाइड कराई थी उन्हें, उन्होंने फुल डिटेल जो है मेरे को ईमेल पे भेजी है। देखते हैं दोस्तों, अपना ईमेल चेक करते हैं, ईमेल आईडी में दिखाता हूं आपको क्या ईमेल आया है आरआरबी मालदा की तरफ से। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं your RTI online application registration number ये RRB M L slash R slash E इक्कीस triple zero double six, date है बारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को जो मैंने करी थी। मेरे पास रिप्लाई आया। देखिए दोस्तों, dear Saurabh, item wise reply furnished appended below. देखिए दोस्तों पहला पॉइंट जो मैंने पूछा था कि ALP के लिए कितनी वैकेंसी है अभी, इन्होंने बोला नील कोई नहीं है, कैटेगरी वाइज भी कोई नहीं है। तीसरा पॉइंट मुझे मैंने पूछा था इनसे टेक्नीशियन के लिए कितनी वैकेंसी अभी खाली है, तो देखिए दोस्तों टेक्नीशियन के लिए उन्होंने बताया अभी 122 पोस्ट खाली हैं। चौथा पॉइंट मैंने दोस्तों इनसे पूछा था कि आप हमें बताएं कैटेगरी वाइज कितनी खाली है, तो दोस्तों चौथे पॉइंट में उन्होंने बताया 92 अनरिजर्व के लिए, 14 ओबीसी के लिए, 8 एससी के लिए और 8 एसटी के लिए सीट वहाँ पे वेकेंट है। पाँचवें पॉइंट में मैंने जेई का पूछा था कितनी सीट है, नील बताया उन्होंने कोई नहीं है। छठे में मैंने पूछा था कैटेगरी वाइज कितनी है, कोई नहीं है। सातवें पॉइंट में मैंने पूछा था GROUP D के लिए कितनी सीट वेकेंट है, कोई नहीं। आठवें के लिए भी कोई नहीं। और पॉइंट में देखिए दोस्तों नौवें पॉइंट में क्या बताता है ये, बावन हज़ार सात सौ चौरानवे फॉर्म जो है एक्सेप्ट हुए हैं वो अनरिजर्व के हैं। एक लाख सोलह हज़ार दो सौ तिरपन जो फॉर्म एक्सेप्ट हुए हैं दोस्तों वो हुए हैं ओबीसी के, चवालीस हज़ार चार सौ तेईस एस सी के हैं और ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौरासी फॉर्म जो है एस टी के हैं। तो दोस्तों ये आया था हमारे पास आरटीआई रिप्लाई। देखिए Rajiv Kumar CPIO and assistant secretary RRB Malda, जो कि हमें आरआरबी, आरआरबी मालदा जोन से हमें प्राप्त हुआ। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे जैसे हमारे हमको आरटीआई रिप्लाई मिलते रहेंगे वैसे वैसे हम अदर जोन की भी रिप्लाई आरटीआई रिप्लाई आपको बताते रहेंगे वीडियो के माध्यम से। अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि Path Maker यूट्यूब के द्वारा जितनी भी वीडियोज़ आपके लिए जाली जाएँ वो आपके समय समय पर पहुँच सके। चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों अपने फ्रेंड के साथ, ताकि जो भी टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है उनको एटलीस्ट ये इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल पाए। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं, अब आपसे मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys. जय हिंद, जय भारत।